हेलो दोस्तों, आप सभी का bihar adda247 channel पर बहुत बहुत स्वागत है। और हिंदी की हुंकार, इसी हिंदी की हुंकार का आगाज करने के लिए आज से आपकी क्लासेस जो मैं कह रही थी कि आधे घंटा 20 मिनट का जो सेशन होगा वो आप लोगों के लिए ज़रूर लेकर आऊंगी और वह क्लास आज से आपकी शुरू हो रही है। तो सुबह का बेला है, अच्छे अच्छे शब्दों के साथ अच्छी अच्छी तरह से माँ हिंदी की अच्छे से हुंकार के साथ तैयारी करते हैं और एग्जाम में जिन ग्रामर से हम डरते हैं उनको डिटेल से पढ़ते हैं कि भैया क्या है ये ग्रामर, क्यों हमको दिक्कत आती है, क्यों मैडम हम ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हमारी देश की भाषा है, हमारी संस्कृति है, हमको नहीं आती है। तो इन्हीं पर ही आज हम मैं चर्चा करने जाऊंगी और हम ज्यादा समय नहीं लेंगे। देखिए बच्चा, आप कॉपी पेन, जब भी मेरी ये क्लास चलेगी आपको पता है हिंदी की हुंकार जिस दिन होगी उस दिन आपको सिर्फ और सिर्फ ये करना है कि अपना कॉपी और पेन लेकर बैठना है और जो जो चीजें मैं आपको लिखवाऊं वो लिखते चलिएगा, क्योंकि आप थंबनेल से जान गए होंगे कि स्वरों का वर्गीकरण पर पेपर पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो क्यों ना हम इसको डिटेल से समझें और क्या होते हैं इसके बारे में जानें। तो चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले कैसे आता है इस पर। <coughs> हाँ जी, तो टॉपिक डालिएगा आप स्वरों का वर्गीकरण। टॉपिक क्या पड़ेगा? स्वरों का वर्गीकरण। ठीक है, चलिए देखिए बच्चा, अब ये स्वरों का जो वर्गीकरण है इसको हम पांच भागों में विभाजित करते हैं। क्या करते हैं? इनको हम पांच भागों में विभाजित करते हैं, बांटते हैं। तो ये पांच भाग कैसे बंटते हैं जरा देखते हैं। पहला नंबर, पहले नंबर पर कौन सी आ जाती है देखिएगा। पहले नंबर पर आती है उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है। दूसरा आता है उच्चारण काल के आधार पर, ठीक है। तीसरे नंबर पर आ जाती है आपकी मुख खुलने के आधार पर, ठीक है। चौथे नंबर पर आ जाती है ओष्ठ के आधार पर और पांचवें नंबर पर आ जाता है आपका जिह्वा के आधार पर।
अभी मैं साइड हो जाऊंगी, आप लिख लीजिएगा। स्वरों का वर्गीकरण इन पांच आधार पर होता है: उत्पत्ति के आधार पर, उच्चारण काल के आधार पर, मुख खुलने के आधार पर और जिह्वा के आधार पर। अब हमको ये जानना होगा कि ये कितने प्रकार के होते हैं। इनके भी बच्चा प्रकार होते हैं। उत्पत्ति के आधार पर आपके दो प्रकार के स्वर होते हैं। उच्चारण काल के आधार पर आपके तीन प्रकार के स्वर होते हैं। मुंह खुलने के आधार पर आपके चार प्रकार के स्वर होते हैं। ओष्ठ के आधार पर दो होते हैं और जिह्वा के आधार पर तीन होते हैं। आपसे इस पर कई सारे सवाल बन जाते हैं। इस पर क्या बन जाते हैं? कई प्रकार के सवाल बन जाते हैं। सवाल मतलब क्या होता है? उत्पत्ति के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं, हो सकता है ये सवाल पूछ ले आपसे, या फिर आपसे पूछ ले कि दीर्घ स्वर क्या है, ह्रस्व स्वर क्या है। ये तो आप लोगों ने अपने डेली सेशन में वर्ग व्यंजन में पढ़े होंगे, वर्णमाला में पढ़ा होगा। लेकिन अगर आपसे पूछ ले उच्चारण काल के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी है, तो आपने आज तो याद कर लेंगे कि तीन होती है, लेकिन कितने प्रकार की होती है ये भी जान लेंगे। मुख खुलने के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी है, तो हमको ये प्रश्न पूछ सकता है। ओष्ठ के आधार पर स्वरों की संख्या कितनी है, चार है, ये प्रश्न पूछ सकता है। या जिह्वा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के हैं, ये चार प्रकार के पूछे जाते हैं। तो होप सो आप लोगों ने ये लिख लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब एक एक को जानते हैं यहाँ पर। चलिए, तो सबसे पहले नंबर पर आता है आपका उत्पत्ति के आधार पर। सबसे पहले नंबर पर क्या आता है? उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर। चलिए, सबसे पहले नंबर पर आता है ह्रस्व स्वर। सबसे पहले नंबर पर क्या आता है बच्चा? ह्रस्व स्वर आता है। ये ह्रस्व स्वर होता क्या है, जरा देखते हैं। ह्रस्व स्वर की यदि आपसे पूछा जाए कि ह्रस्व स्वर क्या होता है या ह्रस्व स्वर के बारे में, तो इसकी सबसे पहले आपको परिभाषा पता होनी चाहिए। वे वर्ण जिनका उच्चारण करते हुए मुंह के अंदर की वायु मुंह के किसी न किसी स्थान को पूरी तरह छू कर निकलती है, ठीक है, वे तो स्पर्श व्यंजन होते हैं। पर इसमें से भी स्पर्श व्यंजन, अब तो ये व्यंजन की बात नहीं करके हम स्वर की बात करें, अगर प्रॉपर हम स्वर के बारे में जाने ह्रस्व स्वर, तो वे वर्ण जिनका उच्चारण करते हुए कम समय लगता है या एक मात्रा का समय लगता है, उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। थोड़ी देर पहले मैंने एक परिभाषा बताई थी, आप लोग उसमें कंफ्यूज मत होना, वो स्पर्श व्यंजन की परिभाषा थी, ठीक है। और ये स्वर है, दो अलग होते हैं, व्यंजन अलग होते हैं, स्वर अलग होते हैं। आज हम स्वरों के वर्गीकरण पर चर्चा कर रहे हैं। तो स्वरों में से यदि हम जानना चाहें कि जो ह्रस्व स्वर है वो क्या है, मैंने अभी आपको बताया कि वे वर्ण जिनका उच्चारण करते हुए, जिनका उच्चारण करते हुए कम समय लगता है या कम समय लगता है या एक मात्रा का समय लगता है, समय लगता है, उसे ह्रस्व स्वर, मूल स्वर या लघु स्वर के नाम से जाना जाता है, स्वर के नाम से जाना जाता है। इनकी संख्या चार होती है, चार होती है। कौन कौन से होते हैं? अ, ई, उ, री। ठीक है, आयुर्वेद से निकला है एक शब्द अयूरी, तो उसको एक ट्रिक बनाकर याद कर लो, अ ई उ री, जिसमें एक मात्रा का समय लगता है। यहाँ बहुत बच्चे कंफ्यूज भी होते हैं, अभी मैं इसको आगे बता दूंगी क्यों एक मात्रा मैंने कहा। ये परिभाषा है और आप इस परिभाषा को अपनी कॉपी में लिख चुके होंगे। चलिए बात कर लेते हैं दूसरी परिभाषा की, दीर्घ स्वर क्या होते हैं। दीर्घ स्वर की परिभाषा आप लिख सकते हैं, हालांकि आपको ये पता होगा, लेकिन अभी मैं जो चार्ट बनवाऊंगी ना तो ये बहुत काम करेगा, इसलिए कह रही हूँ इसे लिख लीजिएगा। दीर्घ स्वर की परिभाषा हो जाती है, वे वर्ण जिनका उच्चारण करते हुए, वे वर्ण जिनका उच्चारण करते हुए, उच्चारण करते हुए अधिक समय लगता है, करते हुए अधिक समय लगता है या दो मात्राओं का समय लगता है, लगता है, उसे दीर्घ स्वर, दीर्घ संधि या गुरु स्वर के नाम से जाना जाता है। इनकी संख्या सात होती है।
सात होती है। कौन कौन से होते हैं लिख लीजिएगा, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ और औ, ये हो गए सात। अब आपके दिमाग में ये सवाल आएगा कि मैडम जी आपने जो परिभाषा लिखी उसमें एक मात्रा और दो मात्रा मुझे समझ में नहीं आई, बाकी तो सब समझ में आ रहा है पर ये एक मात्रा क्या है और दो मात्रा क्या है ये समझ में नहीं आया। तो चलिए इस पर हम थोड़ा सा समझते हैं। ये केवल था उत्पत्ति जिस जो शुरू से हमारे पास थे, जब हिंदी में मतलब हमारा जो संस्कृत के बाद हिंदी की उत्पत्ति हुई, हिंदी आया, पूरे ब्रह्मांड में हिंदी की बात चली, तो सबसे पहले जो उत्पत्ति हुई थी इन दो स्वरों की हुई थी, दो प्रकार के स्वरों की, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर। अब दूसरे नंबर पर आ जाते हैं, दूसरा क्या कहता है, उच्चारण काल के आधार पर। ठीक है, उच्चारण काल के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, दो प्रकार मैंने आपको लिखवा दिए। ठीक है, दूसरा हमारा आ जाता है उच्चारण काल के आधार पर। ठीक है, उच्चारण काल के आधार पर तो ये तीन प्रकार के होते हैं। दो प्रकार मैंने आपको लिखवाई दिए तो इसको बार बार यहाँ नहीं लिखवाऊंगी। एक हो जाता है, मैं इसको थोड़ा ऐसे लिख देती हूँ अ। ठीक है, क्या हो जाता है अगर हम इसमें लिखें ह्रस्व स्वर, आप जानते ही हैं, ब दीर्घ स्वर, स प्लुत स्वर। प्लुत की परिभाषा लिखवा देती हूँ। वे वर्ण जिनका उच्चारण करते हुए दीर्घ से भी अधिक समय लगता है, उच्चारण करते हुए दीर्घ से भी अधिक समय लगता है, अधिक समय लगता है, या दो से ज्यादा मात्राओं, दो से अधिक मात्राओं का समय लगता है, उसे प्लुत स्वर कहा जाता है। बच्चा देखिए, इतना लिखवाने का मतलब क्या है कि आपको ये बार बार आपकी कॉपी में एक बार लिखा रहेगा ना, तो आप ये क्लास बार बार नहीं देख पाओगे या कहीं ढूंढ नहीं पा रहे हो, तो आपके पास एक जगह लिखी रहेंगी। प्लुत स्वर वे होता है जिसमें दो से ज्यादा मात्राएं, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं बोल रही हूँ अ, ये छोटा कम समय ले रहा है। मैंने बोला आ, ये ज्यादा समय ले रहा है। लेकिन मैं बोलूं ओम, ये दीर्घ से भी ज्यादा समय ले रहा है। ठीक है, तो इसका इस्तेमाल केवल उच्चारण में होता है। जैसे बाबा रामदेव आपसे उच्चारण करवाते हैं ना, ओम का उच्चारण करो तो कैसे करते हो, ओम, तो मात्रा खिंचती जाती है, वहां पर मात्रा का समय ज्यादा हो जाता है, इसलिए प्लुत स्वर की गिनती केवल उच्चारण के अंतर्गत रखी जाती है। इसका जो साइन होता है, चिन्ह होता है, वो कुछ इस प्रकार का होता है। आप लोगों ने छंदों में, रामायण में देखा होगा, या कोई संगीत का स्टूडेंट है तो वो ये भी देखेगा कि इसका मतलब होता है यहाँ स्वर को खींचना है। ठीक है, तो ये एक उच्चारण काल का एक प्रकार हो जाता है। अब यहाँ पर एक छोटा सा मैं आपको चार्ट बनवाऊंगी जिसमें आप बहुत अच्छे से चीजों को समझ पाएंगे, जिस आधार पर प्रश्न पूछे जाते हैं। एक प्रश्न मैं आपसे पूछती हूँ, हालांकि बहुत बच्चे ये जानते हो, ये पूछता है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से दीर्घ स्वर कौन सा है। निम्नलिखित में से दीर्घ स्वर कौन सा है। मान लीजिए मैंने एक सवाल दिया इसे, ठीक है, और ऑप्शन दिए मैंने आपको ए, अ, बी, आ, सी, ए, डी, आई। अब आपके दिमाग में आएगा मैडम क्या सवाल पूछ रहे हो, दीर्घ में तो ये तीनों ही आते हैं, सिर्फ एक को छोड़कर आपने गलत पूछ लिया, आपको ये पूछना था दीर्घ स्वर कौन सा नहीं है। तो बच्चा आपको बता दिया जाए ये बिल्कुल ठीक क्वेश्चन है, पेपर में ऐसा कई बार पूछा गया है और आप में से बहुत बच्चों का शायद सही उत्तर भी आया होगा, आप कमेंट में बता भी रहे होंगे। इसका जो सही उत्तर है वह क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ हो जाएगा, सही उत्तर आ है। अब ये हमने कैसे पहचाना, इसी के लिए वो चार्ट बनवा रही हूँ, आप लोग बनाइएगा। ठीक है, स्वरों का वर्गीकरण, ठीक है, अगर हम करें स्वरों के वर्गीकरण को बांटे तो स्वर दो भागों में बंटते हैं, एक होता है दीर्घ और एक होता है ह्रस्व। ये इधर इधर कर दिया है, कोई बात नहीं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, लघु भी छोटा स्वर, और इसे हम क्या कहते हैं, मूल। अब पता है आपको बच्चा, ये सबसे पहले आए थे, सबसे पहले अस्तित्व में ये आए थे। कौन कौन से जरा थे देखो, अ, ई, उ, री। और ये कौन कौन से थे, आ, ई, ए, आई, ओ और औ।
ठीक है, इन्हें संधि और अभी क्यों संधि में तो आप इसे पढ़ते ही हो, गुरु स्वर भी कहा जाता है, गुरु आप इसे छंद में पढ़ते हो। अब इन्हीं को दो भागों में बांटा गया। क्या करा गया? इन्हीं को दो भागों में बांटा गया। एक का नाम रखा गया सजातीय दीर्घ स्वर। क्या नाम रखा गया? सजातीय दीर्घ स्वर। और एक का नाम रखा गया संयुक्त स्वर। अभी आपके दिमाग में आएगा कि मैडम ये कहाँ से आ गए, हाँ पेपर में तो हमने सुने थे ऐसे क्वेश्चंस कहीं पूछे जाते हैं। तो पता है क्या था, इन्होंने ही अपना रूप विस्तार करा, इन चारों ने अपना रूप विस्तार करा। कैसे करा जरा देखो। अगर हम देखें यहाँ पर तो इन्होंने पता है क्या करा, जब अ के साथ अ मिला, अ के साथ अ मिला तो आ बन गया, ठीक है। उसी प्रकार ई के साथ जब ई मिला तो बड़ी ई मिल गई, और उसी प्रकार से ऊ का ऊ से मेल हुआ तो बड़ा ऊ बन गया। ये जो तीन थे अपने ही परिवार से दीर्घ हुए थे, अपने ही परिवार से बड़े बने थे, इसलिए इनका नाम पड़ा सजातीय। स मतलब सात, जातीय मतलब जाति से बना, ठीक है, एक भाववाचक संज्ञा होता है सजातीय, ठीक है। तो एक ही जाति से बने हुए स्वर हैं, इसलिए इन्हें सजातीय स्वर कहा गया, इसलिए ये यहाँ आ जाते हैं। कौन कौन से हो जाते हैं देख लेंगे हम लोग। तो कौन कौन से हो जाएंगे? आ, ई और उ, ये तीन हो गए। अब ये संयुक्त स्वर का फंडा क्या था, इधर देखते हैं आइए। अब क्या हुआ, ये आपने संधि में पढ़ा था कि जब अ के साथ ई का मेल होता है तो वो ए बनाता है। उसी प्रकार अ के साथ जब ए का मेल होगा तो अ बनाएगा। अ के साथ जब उ का मेल होता है तो ओ बनता है, और अ के साथ जब ओ का मेल करोगे तो औ बनेगा, ठीक है। इन चारों को अब ये देखो दो अलग-अलग परिवार से बने, ये दो अलग-अलग परिवार से बने, इसलिए इन्हें कहा गया संयुक्त। आप कहते हैं ना संयुक्त परिवार है, तो ये भी दो अलग-अलग परिवारों से बने, इसलिए इन्हें संयुक्त परिवार की श्रेणी के अंतर्गत रखा गया, ठीक है। ये क्या कहलाए? संयुक्त स्वर, ठीक। तो यहाँ पर अब ये चार कौन से आ गए आपके, कौन कौन से आ गए यहाँ पर देखो तो <clears throat> ए, आई, ओ और औ, ये चार हो जाते हैं। तो ये चार्ट आप जरूर बनाइएगा, इनसे सवाल बहुत ज्यादा पूछता है। एक साइड हो जा रही हूँ और आप लोग अपने कॉपी में अच्छे से इसे बना लीजिएगा कि भाई दीर्घ संधि और गुरु, यही संधि में हमने यही नियम तो सीखे हैं। आप लोग स्वर संधि को पांच भागों में बांटते हो, यण संधि, अयादि संधि, दीर्घ संधि, गुण संधि, यही सब तो है, इन्हीं को ही तो बांट कर यहाँ कराया गया है।
और ये च-, ये जो चार दिख रहे हैं ना एक कोने में बैठे हुए, यही चार ऐसे हैं, इन्होंने ही पूरे जो स्वर हैं इनका निर्माण करा। तो इनसे जुड़कर बने सजातीय दीर्घ और फिर उन्हीं से जुड़कर बने संयुक्त स्वर। तो ये चार्ट एक तरह से बन जाता है। अब इसी आधार पर मैंने वो जो सवाल आपसे पूछा था वही सवाल था, और एक सवाल का उत्तर आपको और मिल गया होगा कि जब मैंने लिखवाया था कि दीर्घ में एक मात्रा का समय लगता है, जी बिल्कुल इसकी एक ही मात्रा होगी, और सॉरी ह्रस्व की एक मात्रा होती है तो यहाँ एक मात्रा दिख रही है, और दीर्घ की दो मात्राएं होती है तो सही बात है, ये दो मात्राओं से तो बने हैं, अ और अ में जोड़ा गया तब आ बना, ई में ई जोड़ा तो ई बना, अ में ई जोड़ा तो ए बना, तो ये दो मात्राओं से मिलकर बने हैं, इसीलिए दीर्घ स्वर की परिभाषा ये लिखी जाती है। तो अभी आपके दिमाग से ये जो डाउट था वो निकल गया होगा, ठीक है। अब आ जाते हैं हम तीसरे चीज पर, जिह्वा के आधार पर। अगला क्या आ जाता है, जीभ के आधार पर। तीसरा क्या है बच्चा प्रकार, जीभ के आधार पर। तो देखो बच्चा, जीभ के आधार पर बहुत इजी है, बहुत इजी है। ये देखो, ये आपको आपकी जीभ दिख रही होगी, ठीक है। इस जीभ का ये जो आगे वाला भाग है इसे कहते हैं अग्रस्वर, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है बच्चा, अग्रस्वर कहा जाता है। फिर बीच में आता होगा जीभ के बीच वाला, उसे मध्य स्वर कहा जाता है। और लास्ट में जो आया उसे क्या कहा जाता है, मध्य के ऊपर थोड़ा सा आता है तो मध्य स्वर को क्या कहा जाता है, मध्य स्वर को कहा जाता है यहाँ पर आपका पश्च स्वर। सॉरी बच्चा, मध्य के थोड़ा सा जो ऊपर होता है उसको कहा जाता है पश्च स्वर। मतलब जीभ है, जीभ का अगला भाग है जो पहले वाला भाग है उसको अग्रस्वर कहते हैं, उसके बीच वाले भाग को मध्य स्वर कहा जाता है और उसको पश्च। पश्च मतलब होता है पीछे। अब आप अपनी जीभ पर खुद ही महसूस कर पाएंगे जब आप बोलते हैं ई, ई, री, तो जब आप ये बोलते हैं तो आपको ये महसूस होता है कि आपके मुंह से जो हवा निकल रही है वो जीभ के आगे वाले भाग से निकल रही है। ई, ई, री, ठीक है, ए, आई। यहाँ मध्य में आ जाओ, मध्य में देखा जाए यहाँ पर आपका ये ए, ए नहीं आएगा, ये पीछे चला जाएगा, सॉरी। अब मध्य में आ जाओ, मध्य में आप क्या बोलते हो, अ, अ, आपको लग रहा होगा अ, आपकी जीभ पर हवा, जो बीच में जीभ है ना वहां हवा टकराती है तो ये अ निकलता है। और यहाँ पश्च स्वर की यदि बात करी जाए तो पश्च स्वर में आपकी जीभ का पिछला भाग काम करता है। तो आप बोल कर देखिए, आ, उ, उ, ओ, औ, ए, आई, ये आपका यहीं से आएगा बाबू। तो ये हो जाते हैं आपके जीभ के आधार पर स्वर, ठीक है। चौथा आ जाइए, चौथा भाग आ जाता है हमारा ओष्ठ के आधार पर। चौथा कौन सा हो जाता है, ओष्ठ के आधार पर।
ओष्ठ के आधार पर अब ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है वृतमुखी और एक होता है आवृतमुखी। वृत मतलब क्या होता है आप भी जानते हैं, वृत मतलब होठ गोल, मतलब होठ क्या हो जाए, गोल हो जाए। वृत मतलब क्या होता है, गोल, ये जान लिया। तो अब यहाँ पर लिखा है वृतमुखी, मतलब जो मुख है वो वृत्तकार जैसा हो जाए, मतलब वृत्त बन जाए, गोल बन जाए। तो कब बनता है, जब मैं बोलती हूँ ओ उ ओ ओ, तो ये चार ऐसे वर्ण हैं जब इनका उच्चारण होता है होठ गोलाकार स्थिति में हो जाते हैं, गोलाकार स्थिति में होना, ठीक है। तो कौन कौन से हो जाते हैं, उ, उ, ओ और औ, ये चार हो गए, ठीक है, ठीक है। तो आवृत मुखी में आ जाता है आपका, आवृत मुखी में क्या आ जाता है बच्चा, देखिए आवृत मुखी में आ जाता है जिसमें होठ गोल नहीं हो रहे हैं, आवृत जिसमें वृत्त गोल ना हो, ठीक है। तो आवृत में कैसे हो जाता है, जैसे मैं यहाँ पर बोलूं अ आ ई ही, जो बच गए वही तो हुए, आ ई ई ए ऐ, ये इसमें होठ गोल नहीं हो रहे हैं तो ये वो है। और अंतिम प्रकार आ जाता है आपका मुख खुलने के आधार पर, मुख खुलने के आधार पर ये चार प्रकार के होते हैं बच्चा। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। एक होता है संवृत स्वर, दूसरा होता है अर्ध संवृत स्वर, फिर होता है तीसरा विवृत स्वर, और चौथा होता है अर्ध विवृत स्वर। अब आपको ये नाम लग रहा होगा मैडम ये कैसे नाम है, थोड़ा समझना बहुत इजी है। समझो इसको, क्या कह रहा है, जब थोड़ा सा संवृत मुंह क्या है, ना के बराबर खोलो, एकदम तुम थोड़ा सा खोलो, ऐसा खोलने का बोलते हैं ना, बोलो भाई, तो ऐसा बोल गए सुनाई ना दे, मुंह थोड़ा सा खोलो, ई, देखो जी मुंह कितना कम खुला, ई नहीं खुल रहा ना, बहुत कम खुल रहा है। लेकिन एक अर्ध संवृत होता है उससे थोड़ा सा ज्यादा खुलना, ठीक है। उसके बाद विवृत क्या होता है, विवृत में पूरा मुंह खोल दो आप, आ <laughs> ऐसे मैं आपको समझाने के लिए कह रही हूँ, पूरा मुंह खुल जाए। और अर्धविवृत मतलब फिर कम हो जाए। तो इन चारों को आप लिखिए, फिर इनके हम जान लेते हैं कौन कौन से होते हैं। लिख लीजिए आप इसको, साइड में हो जाती हूँ मैं। <coughs> चलिए, तो आप लोगों ने लिख लिया होगा। अब विवृत में देखिए कौन कौन सा होता है, ई ई, ठीक है, थोड़ा थोड़ा खुलता है इसमें, और यहाँ पर उ उ कम खुलता है। यहाँ देखो अर्ध संवृत में आपका क्या खुलता है, ई बड़ा वाला और ए, एक मिनट, यहाँ ए हो गया और हो गया आपका ओ। आप बोल कर देखिए ए ओ, आपका मुंह कम, उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा ज्यादा खुला है। विवृत में आपका मुंह पूरा खुल गया आ, और इसमें क्या हो गया, कम खुलेगा, मतलब अर्ध विवृत के अंदर थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, अ ओ औ, और एक आप बोलते ना डॉक्टर वाला औ, वो भी आ जाता है। तो ये वो चार प्रकार हो जाते हैं। देखिए फिर से समझिएगा, संवृत मतलब मुंह आपका एकदम कम खुल रहा है। कैसे बोला आपने, ई ई उ उ, ठीक है, कम खुला, री। लेकिन ऐसे बोले अर्ध संवृत की बात करें, यहाँ पर अर्ध संवृत, अर्ध संवृत मतलब थोड़ा सा ज्यादा खुले, ए ओ थोड़ा सा ज्यादा खुला ना। विवृत मतलब पूरा मुंह खुल जाए, आ, और उससे थोड़ा सा कम हो, अ ओ औ अ। ऐसे आपके ये चार प्रकार के मुख खुलने के आधार पर हो जाते हैं। तो होप सो, मैं थोड़ा साइड हो जाती हूँ, आप लिख लीजिएगा इनको। तो होप सो ये पांच प्रकार आपको स्वरों के समझ में आ गए होंगे जो कि पेपर में पूछे जाते हैं। एक एक नंबर से किसी, अगर हम पेट की बात करते हैं तो वहां पूछ लेता है, यूपी पेट में पूछ लेता है, बिहार के क्वेश्चन, झारखंड के क्वेश्चन, जहां मध्य निषेध सॉरी मध्य प्रदेश के आ, जो जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनमें पूछ लेते हैं। तो बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जहां जहां हिंदी आती है ना भैया स्टेट में, वहाँ वहाँ ये क्वेश्चन पूछ लेता है। तो क्यों ना हम अच्छे से तैयारी करें, और जहां पर ना डिटेल एग्जाम होते हैं वहां ये सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। तो आप लोग इनको अच्छे से समझ लीजिए, याद कर लीजिए, ताकि आपको अब कभी दिक्कत ना आए। तो मैं आशा करती हूँ कि जो मुश्किल लग रहा था उसमें से एक छोटी सी कड़ी निकाल कर लाई हूँ। अभी हिंदी बहुत बड़ी है, लेकिन मैंने इसको छोटे तरीके पे आपको यहाँ पर रख कर समझाया है। इसी तरीके से मेरी क्लास रोज सुबह दस बजे और शाम पाँच बजे चलती है, तो आप उससे भी ज्वाइन हो सकते हैं। फिलहाल आप, आप आज इतना याद कीजिए और हिंदी को और थोड़ा गहराई से जाकर मजबूती से सीखिए और याद करिए, ठीक है। तो इसी सीरीज को हम आगे कंटिन्यू करेंगे शुक्रवार को। शुक्रवार के लिए फिर आपके लिए एक छोटा सा सेशन लेकर आऊंगी, जो कि आपको थोड़ा सा मुश्किल लगता है, ट्रिकी लगता है, पर मैं उसे आसान करूंगी और कम से कम शब्दों में आपको यहाँ पर लाकर दूंगी, ठीक है। तो चलिए फिर यहीं तक सेशन को रखते हैं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। और एक चीज जरूर करेंगे, अगर आपने सेशन को लाइक नहीं किया है तो एक बार जरूर सेशन को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी ही क्लासेस आपको मिलती रहें। और अपने दोस्तों के साथ इन छोटे-छोटे सेशंस को शेयर जरूर करना, हिंदी की हुंकार क्या, ताकि हम छोटे-छोटे अच्छे-अच्छे शब्दों के साथ, व्याकरण के साथ हिंदी को डिटेल से समझ पाएं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। ऐसे ही पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, अपने माता-पिता का नाम रोशन करिए। धन्यवाद।